हेलो एवरीवन, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। जनवरी 2024 के करंट अफेयर को कंप्लीट किया जा रहा है, जो कि Vision IAS की मैगजीन पर आधारित है। इसमें अभी तक हमने इसके छः मेजर टॉपिक को कंप्लीट कर लिया है, मतलब कि छः लेक्चर इसके कंप्लीट हो गए हैं। आज का जो हमारा लेक्चर है, लेक्चर नंबर सेवन है, जिसके अंतर्गत सातवां मेजर टॉपिक कवर किया जाएगा। चलिए तो जानते हैं हमारा कौन सा सातवां मेजर टॉपिक है। सातवें मेजर टॉपिक जानने के पहले आपको बता दें कि आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस सेशन को शेयर करें। पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे Telegram channel UPSC PSC with Deeksha से जुड़ सकती हैं, जहां पर आपको पीडीएफ प्राप्त होगी, जो कि आपको वार्षिकी के तौर पर भी प्राप्त होगी और जो आपका अभी पीटी 365 चल रहा है उसकी पीडीएफ भी प्राप्त होगी। और भी जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन रहेगी या फिर जो भी क्लास रहती है तो उनकी पीडीएफ आपको इस चैनल पर मिलेगी। क्वेश्चन मतलब कि आपका ये सेवेंथ नंबर का जो टॉपिक आता है उसमें आता है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के अंतर्गत आता है एक्सरे पोलरीमीटर सैटेलाइट, अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन, स्पेस हैबिटेशन, राष्ट्रीय क्वांटम मिशन, चौथी औद्योगिक क्रांति, lithium, graphene, advance driver assistant system, induction charging, anti microbial resistance, fix dose combination दवाएं। संक्षिप्त सुर्खियों के अंतर्गत आता है square kilometre array observatory project, Osiris Apex, Peregrine mission first, Peregrine lunar lander, smart lander for investigating moon, G SAT twenty, feast finite element analysis of structure, kilonova विस्फोट, chameleon trojan, direct to cell, संशोधित फार्मा विनिर्माण नियम, स्वदेशी रूप से विकसित हेपेटाइटिस ए वैक्सीन हेविस्क्योर, आयुर्वेदिक प्रशिक्षकों के लिए स्मार्ट 2.0 लॉन्च किया गया है, डब्ल्यू एच ओ के लिए इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन ऑफ डिजीजेज 11, तंबाकू सेवन के प्रचलन पर डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट, डिजीज एक्स आएगा, बायो इमेजिंग बैंक, कुष्ठ रोग के लिए नई उपचार विधि, bubble baby syndrome, steel slag road technology, Anil, advance nuclear energy. तो ये हमारे मेजर टॉपिक है। इन मेजर टॉपिक को एक एक करके विस्तृत में पढ़ते हैं। इसके अंतर्गत जो पहला टॉपिक आता है एक्स रे पोलीमेट्री सैटेलाइट के बारे में या एक्सपोसेट मिशन। एक्सपोसेट के बारे में जानते हैं कि इसे किसके द्वारा प्रक्षेपित किया गया। इसे हाल ही में इसरो ने polar satellite launch vehicle P S L V C fifty eight के द्वारा एक्स रे पोलीमेट्री सैटेलाइट या एक्सपोसेट मिशन को सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया। चलिए तो सबसे पहले जानते हैं कि यह पी एस एल वी की कौन सी उड़ान थी और पी एस एल वी के बारे में एक संक्षिप्त में संक्षिप्त में जानते हैं। P S L V C fifty eight polar satellite launch vehicle की साठवीं उड़ान थी। तो इसका नाम फिफ्टी एट है, लेकिन इसकी जो उड़ान थी ये साठवीं उड़ान थी। पी एस एल वी को चार ईंधनों वाला प्रक्षेपण यान है, जिसमें पहले और तीसरे चरण में ठोस ईंधन तथा दूसरे और चौथे चरण में तरल ईंधन होता है। यह एक साथ कई उपग्रहों को प्रक्षेपित करने और इन उपग्रहों को कई कक्षाओं में स्थापित करने की क्षमता से युक्त होता है। P S L V C fifty eight में सबसे पहले एक्सपोसेट को पृथ्वी से लगभग 650 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थित कक्षा में स्थापित किया जाता है और इसके बाद P S L V orbit experiment module three या पोयम थ्री मिशन को संचालित करने के लिए प्रक्षेपित यान के चौथे चरण को निम्न ऊंचाई पर लाया जाता है। तो इसके संदर्भ में ये प्रक्रिया होती है। और इसरो और इन स्पेस द्वारा भेजे गए दस पेलोड्स के उद्देश्यों को पूरा करने के लिए पोएम थ्री मिशन को संचालित किया जाएगा। तो इस मिशन का क्या उद्देश्य है? इसका मिशन का उद्देश्य है कि इसके पोएम थ्री के मिशन को संचालित करना है। पोएम थ्री मिशन को किसके लिए संचालित करना है? कि यह प्रक्षेपण यान के चौथे चरण को निम्न ऊंचाई पर पृथ्वी से लगभग 350 किलोमीटर की ऊंचाई पर इसे लाया गया है। फिर आता है कि पोलराइजेशन और एक्स रे पोलरीमेट्री मिशन क्या होता है, आखिर ये है क्या? इसके संदर्भ में जानते हैं कि यह सामान्य प्रकाश में अनपोलराइज्ड प्रकाश में विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र के वेक्टर शामिल होते हैं, जो कि एक दूसरे की लंबवत कंपन करते हैं। इसके अंतर्गत देखें कि ये किस तरीके से कंपन करते हैं, जैसे कि ये ध्रुवीकृत और अध्रुवीकृत दिए गए हैं। ध्रुवीकरण वाले फिल्टर लगाए गए हैं, यहाँ पर ये ध्रुवीकृत प्रकाश और यहाँ पर ये अध्रुवीकृत प्रकाश के तौर पर प्रक्षेपित होता है। नेक्स्ट आता है इसके संदर्भ में कि जो पोलराइजेशन तरंगें जो होती हैं उनकी एक खास विशेषता होती है कि ये जो तरंगें हैं ये ऐसी विद्युत चुंबकीय तरंगें इनमें शामिल होती हैं जो पोलराइजेशन के तरंग के दोलनों के लिए एक निश्चित दिशा में उन्मुख होने का वर्णन किया जाता है। अनपोलराइज्ड प्रकाश को पोलराइज्ड प्रकाश में बदलने की जो प्रक्रिया होती है वो पोलराइजेशन है और इनमें प्रकीर्णन, परावर्तन, अपवर्तन या पोलराइड या पोलराइजिंग फिल्टर के उपयोग के माध्यम से किया जाता है। एक्सरे के पोलराइजेशन के अध्ययन या मापन करना एक्सरे पोलरीमीटर कहलाता है। तो ये प्रमुख डेफिनेशन है जिसके संदर्भ में ये आती भी है और इससे रिलेटेड जब आपका क्वेश्चन कोई आता है तो ये आपका पूरा स्टेटमेंट दे दिया जाता है। तो इसमें आपको जैसे आप ये अभी पी एस एल वी किसी फिफ्टी एट के थ्रू ये उड़ान भरी है, तो इसमें जो पोलराइजेशन का जो यूज किया गया है तो उसकी आपको डेफिनेशन याद होना ज़रूरी है, क्योंकि डेफिनेशन आपकी डायरेक्ट दे दी जाएगी तो उसके संदर्भ में आप जब डेफिनेशन को समझ लेंगे इस तरीके से तो आपको क्वेश्चन को आंसर देने में कोई डिफिकल्टी नहीं होगी।
अब आता है कि इसमें प्रकाश के प्रकीर्णन परावर्तन की बात की गई है, तो जानते हैं प्रकाश का प्रकीर्णन होता क्या है। यह जो परिघटना है वह तब घटित होती है जब प्रकाश की किरणें धूलकण, गैस के अणुओं या जलवाष्प के टकराने से अपने मूल पथ से विचलित हो जाती हैं। स्पेक्ट्रोस्कोपी जो है वह विद्युत चुम्बकीय विकिरण और पदार्थ के बीच परस्पर क्रिया का अध्ययन किया जाता है, जिसका उपयोग खगोलीय पिंडों को रासायनिक संरचना और उनके भौतिक गुणों के अध्ययन के लिए खगोलीय विज्ञान और रिमोट सेंसिंग में किया जाता है। इसके अंतर्गत जो अध्ययन में शामिल है इसमें आता है पोलराइजेशन कोण का मापन। यह जो कोण का मापन होता है वह संदर्भ दिशा के सापेक्ष विद्युत तरंग की दिशा होती है। पोलराइजेशन डिग्री, यह प्रकाश स्रोत से विद्युत चुम्बकीय तरंग का वह भाग होता है जो पोलराइज्ड होता है। और अब आता है एक्स रे पोलरीमीटर सैटेलाइट के बारे में, जो कि ये सैटेलाइट प्रक्षेपित किया गया है। किसके द्वारा किया गया? P S L V C fifty eight के द्वारा, जो कि इसकी साठवीं उड़ान थी। एक्सपोसेट मिशन जो है वह ब्लैक होल और न्यूट्रॉन तारों के खगोलीय पिंडों में एक्स रे उत्सर्जन के अध्ययन एवं मापन का समर्पित इसरो का पहला मिशन उपग्रह है। यह एक्स रे पोलराइजेशन का अध्ययन करने वाला दुनिया का दूसरा उपग्रह है और ऐसा पहला उपग्रह नासा का image in X ray polarimetry explorer है, जिसे 2021 में लॉन्च किया गया था। एक्सपोसेट के payloads polarimetry instrument in X-ray के संदर्भ में देखा जाए तो यह ऊर्जा बैंड 8 से 30 किलोवाट के में एक्सरे के पोलराइजेशन को मापता है, जिसमें मिशन की अवधि 5 वर्ष की होती है और इस दौरान यह पेलोड एक्सरे स्रोतों के लगभग 40 चमकीले खगोलीय पिंडों का अध्ययन करता है। एक्सपेक्ट मतलब कि एक्सरे स्पेक्ट्रोस्कोपी और टाइमिंग के बारे में, यह सॉफ्ट एक्सरे में फास्ट टाइमिंग और उच्च स्पेक्ट्रोस्कोपी रिजोल्यूशन प्रदान कर सकता है और यह ब्रह्मांडीय एक्सरे स्रोतों को दीर्घकालिक वर्णक्रमीय या स्पेक्ट्रल और सामयिक टेम्पोरल अध्ययन करता है और इन स्रोतों में pulsar, black hole mining, binary magnetar आदि शामिल होते हैं। इस मिशन का महत्व विकिरण की प्रकृति को समझाना होता है, उन्नत डेटा संग्रह में मदद करना, खगोलीय पिंडों की रासायनिक संरचना और ब्रह्मांड की बेहतर समझ होना होता है। इसको निष्कर्ष के तौर पे देखा जाए तो यह जटिल ब्रह्मांड की पेचीदा कार्यप्रणालियों को समझने के लिए एक्सपोसेट मिशन एक महत्वपूर्ण कदम है और यह मिशन विज्ञान की अलग अलग शाखाओं और तकनीकी विकास के लिए काफ़ी मायने रखता है। इसरो के P S L V orbital exploratory module POEM three के बारे में जानें कि इसका जो प्रयोग होता है वह पी एस एल वी मिशन में कक्षीय प्लेटफॉर्म संबंधी प्रयोग की एक नई पहल है। इस पहल में पी एस एल वी के 4 चरणों वाला रॉकेट होता है, जो कि पहले 3 चरण उपयोग होने के बाद वापस समुद्र में जम जाते हैं और जो अंतिम चरण होता है वह स्थापित कचरे के अंतरिम कचरे में पहुंच जाता है।
इस मिशन में इसी पी एस फोर चरण का उपयोग लघु अवधि के वैज्ञानिक प्रयोगों के लिए तीन अक्षीय स्थिर माइक्रोग्रेविटी परिवेश में किया जाता है। इसमें पोइम प्लेटफॉर्म की मदद से वैज्ञानिक कक्षा में ही लघु पैमाने पर चार से छह महीने की विस्तारित अवधि के लिए वैज्ञानिक प्रयोग कर सकेंगे। इसमें पी एस फोर को प्रयोग हेतु स्थिर प्लेटफॉर्म के रूप में उपयोग किया जाता है, जिसमें पी एस फोर को एक वहनीय व बिना मानव वाला भारतीय स्पेस स्टेशन भी कहा जा सकता है। इसका एक लाभ होता है कि यह चरण बिजली उत्पादन, टेलीमेट्री, टेलीकमांड, स्टेबलाइजेशन, कक्षा में बने रहना और कक्षा में बदलाव हेतु मानक इंटरफेसेज और पैकेजिंग से युक्त होता है। और यह तीसरी बार है जब इसरो ने अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के प्रदर्शन के लिए पोएम प्लेटफॉर्म का उपयोग किया और इसके पहले पोएम फर्स्ट, पोएम सेकंड को जून 2022 और अप्रैल 2023 में इसे लॉन्च किया गया था, तो इसके संदर्भ में आता है। अब आते हैं अन्य संबंधित सुर्खियां, जिसमें कि पहली आती है कि भारत की अंतरिक्ष वेधशाला एस्ट्रोसैट ने signals X first black hole से उत्सर्जित एक्स रे पोलराइजेशन को पहली बार मापा है। Cygnus X first Milky Way आकाशगंगा में सबसे पहले पुष्टि किए गए ब्लैक होल तंत्रों का में से एक है। और ये एस्ट्रोसैट के बारे में जाने कि इसे 2015 में इसरो ने P S L V C thirty में प्रक्षेपित किया गया था और पृथ्वी की निचली कक्षा में ये स्थापित है। यह खगोल विज्ञान अध्ययन के लिए समर्पित भारत का पहला मिशन है जो कि बहुतरंगदैर्ध्य आधारित अंतरिक्ष वेधशाला है। इसके पांच पेलोड होते हैं जो ultraviolet telescope, cadmium zinc telluride imager, scanning sky motor आदि इसमें शामिल होते हैं। इसका जो उद्देश्य है वह न्यूट्रॉन तारों को ब्लैक होल वाले बाइनरी स्टार सिस्टम में उच्च ऊर्जा प्रक्रियाओं को समझना है, न्यूट्रॉन तारों के चुंबकीय क्षेत्र में अनुमान लगाना और हमारी आकाशगंगा से परे स्टार प्रणालियों में तारे के बनने वाले स्थानों और उच्च ऊर्जा की प्रक्रियाओं का अध्ययन करना होता है। अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन के बारे में, अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन जो है वह रूस के नासा के साथ अंतरिक्ष यात्रियों के अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन भेजने के लिए अपने क्रॉस फ्लाइट कार्यक्रम को 2025 तक बढ़ाया गया। तो नासा के किस कार्यक्रम को, क्रॉस फ्लाइट कार्यक्रम को 2025 तक बढ़ाया गया है। तो इसके बारे में जानते हैं कि यह कार्यक्रम क्या होता है और क्रॉस, क्रॉस फ्लाइट कार्यक्रम क्या है। यह जो कार्यक्रम है क्रॉस फ्लाइट कार्यक्रम के तहत एक रूसी कॉस्मोनॉट या अंतरिक्ष कॉस्मोनॉट या अंतरिक्ष यात्री को अमेरिकी एस्ट्रोनॉट क्रू के साथ अंतरिक्ष स्टेशन पर भेजा जाता है। फिर रूसी कॉस्मोनॉट क्रू के साथ एक अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री को अंतरिक्ष स्टेशन पर भेजा जाता है। तो इसे एक क्रॉस फ्लाइट कार्यक्रम कहा जाता है। किस तरीके से कि एक रूसी कॉस्मेटिक जो होता है उसको अमेरिकी एस्ट्रोनॉट क्रू के साथ अंतरिक्ष में भेजा जाता है और रूसी कॉस्मो, कॉस्मोनॉट क्रू के साथ एक अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री को अंतरिक्ष स्टेशन में भेजा जाता है। मतलब कि एक सीक्वेंस चलता है कि ये अगर ये, ये रशिया वाले को और अमेरिका वाले के साथ में और अमेरिका वाले को रशिया वाले के साथ में, तो ये क्रॉस के संदर्भ में मतलब कि ये क्रॉस फ्लाइट कार्यक्रम ही के इस इसके नाम से ही स्पष्ट होता है, तो ये क्रॉस वाली प्रक्रिया चलती है। तो इसके कारण इसका नाम भी एक संदर्भ में याद करने के पर्पज से आसान भाषा में।
अब चलिए जानते हैं अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन के बारे में, जिसके संदर्भ में ये आया हुआ है कि अंतरिक्ष शोध में करने हेतु अंतरिक्ष यात्रियों में रहने के लिए कृत्रिम उपग्रह होता है, जो कि पृथ्वी के कक्षा से पृथ्वी से 370 से 460 किलोमीटर की ऊंचाई के बीच स्थापित किया गया है। इसमें भागीदार देश में आते हैं यूरोपीय देश, यूरोपीय स्पेस एजेंसी के माध्यम से, संयुक्त राज्य America National Aeronautics and Space Administration NASA के माध्यम से, जापान से जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी जाक्सा के माध्यम से, कनाडा कनाडाई स्पेस एजेंसी के माध्यम से और रूस रोसकोसमोस के माध्यम से होता है। तो ये प्रमुख इसके भागीदार हैं। और इस स्टेशन का जो पहला घटक है इसे उन्नीस सौ अंठानवे में कक्षा में प्रक्षेपित किया गया था और 2021 में एक नया मॉड्यूल जोड़ा गया था, जिसमें कम से कम 2030 तक कक्षा में एक कार्यशील प्रयोगशाला के रूप में कार्य करता रहेगा। और आईएसएस के निर्माण के लिए इसके अलग अलग घटकों को बारी बारी से अंतरिक्ष में ले जाया गया था, जो धीरे धीरे से आईएसएस का रूप रूप दिया गया और इसके निर्माण में 40 से अधिक मिशन प्रक्षेपित किए गए थे, इसके संदर्भ में आता है। अब आता है आईएसएस के इम्पोर्टेंस के बारे में। पहला इम्पोर्टेंस आता है अनुसंधान एवं विज्ञान के संदर्भ में। क्या है माइक्रोग्रेविटी परिवेश में डीएनए अनुक्रमण, रोबोटिक्स और उपग्रहों के ऐसे विषयों पर एक सार्थक अध्ययन करने का अवसर प्रदान करता है, जो कि पृथ्वी पर संभव नहीं। अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के संदर्भ में देखा जाए तो यह विश्व की अंतरिक्ष एजेंसियों के बीच अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर साझेदारी ने अंतरिक्ष सुविधाओं, संचार नेटवर्क और वैज्ञानिक अनुसंधान के विकास में वैश्विक सहयोग को बढ़ावा दिया है। फिर आता है मानव स्वास्थ्य के संदर्भ में, जिसमें रोगों का अध्ययन करने, दवाओं और नैदानिक उपकरणों का परीक्षण करने तथा मानव शरीर की आंतरिक कार्य प्रणाली की जांच करने के लिए अनुसंधान किया जा रहा है। पृथ्वी की निचली कक्षा आधारित अर्थव्यवस्था में या लघु व्यवसायियों और उद्योगपतियों द्वारा अंतरिक्ष में अपनी प्रौद्योगिकियों का परीक्षण करने के लिए किया जाता है। और लंबी अवधि की अंतरिक्ष उड़ान और मानववास में मदद करने के संदर्भ में देखा जाए तो यह लंबी अवधि के मिशन पर अंतरिक्ष यात्रियों पर सुरक्षित और स्वस्थ रखने के संबंधित अध्ययन के लिए एक परीक्षण के रूप में कार्य करता है, इसके संदर्भ में आता है। अब आता है कि अन्य स्पेस स्टेशन के बारे में जानते हैं। पहला तो आता है रूस का स्पेस स्टेशन। सैल्यूट फर्स्ट दुनिया का पहला स्पेस स्टेशन है, जिसे 19 अप्रैल 1971 को पूर्व सोवियत संघ के द्वारा लॉन्च किया गया था। फिर आता है सैल्यूट दो, जो कि रूस ने सैल्यूट सेवन दो से सैल्यूट सेवन तक सीरीज को मीर जैसे स्पेस स्टेशन के द्वारा लॉन्च किया था। चीन का स्पेस स्टेशन जिसे 2011 में लॉन्च किया गया था, यह तियांगोंग फर्स्ट 2016 में लॉन्च किए गए तथा 2000 तियांगोंग टू परीक्षण अंतरिक्ष प्रयोगशालाएं थीं, जो कि तियांगोंग स्पेस स्टेशन 2021 में इसे लॉन्च किया गया था और यह 2022 के उत्तरार्ध में पूरी तरह से कार्य करना शुरू कर दिया गया। संयुक्त राज्य अमेरिका का स्पेस स्टेशन जो कि स्काई लैब यूएसए का पहला स्पेस स्टेशन है, इसे उन्नीस में नासा के द्वारा लॉन्च किया गया। और इसके भविष्य के मिशन के संदर्भ में देखा जाए तो यह चंद्रमा की सतह पर स्थापित करने वाला नासा का आर्टेमिस बेस कैंप और चंद्रमा की कक्षा में गेटवे है, जो कि भारत का भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन होता है। भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन जो कि भारत का अपना अंतरिक्ष स्टेशन है, जिसे प्रधानमंत्री के निर्देश दिया था कि भारत को अब 2035 तक भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन स्थापित करने का लक्ष्य रखना चाहिए। इसे अगले साल के लिए प्रस्तावित किया था और इसका भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन के निर्माण के लिए पहला परीक्षण करने की योजना भी बनाई जा रही है, जिसे 2028 के इसके मॉड्यूल के निर्माण, परीक्षण और लॉन्च करने के संदर्भ में इसे उद्योग जगत में बातचीत चल रही है। इसके बनने से क्या लाभ होंगे? पहला तो ये होगा कि वैज्ञानिक ज्ञान में बढ़ाने में मदद मिलेगी, देश की प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी और वैश्विक सहयोग और शांति को बढ़ावा मिलेगा। नेक्स्ट आता है स्पेस हैबिटेशन के बारे में। स्पेस हैबिटेशन को नासा के 2040 तक चंद्रमा पर घर एवं मानव के रहने योग्य कॉलोनियां बनाई गई हैं। इसमें चंद्रमा और अन्य खगोलीय पिंडों पर मानव आशियाने यानी हैबिटेशन को लेकर चर्चाएं हुई हैं। तो इससे संबंधित तथ्यों के संदर्भ में आता है कि आखिर स्पेस स्टेशन होते क्या हैं। स्पेस स्टेशन वो होते हैं जो पृथ्वी के अलावा चंद्रमा, मंगल ग्रह इत्यादि पर मनुष्य के रहने का आवास या आशियाना होता है। मतलब कि जिस तरीके से पृथ्वी पर हमारा आवास है, उस तरीके से किसी और ग्रह पर, चाहे वो चंद्रमा हो या मंगल हो, वहाँ पर आवास होना, वहाँ पर घर बनाना, उस तरीके की प्रक्रिया होना, उसे स्पेस हैबिटेशन कहा जाता है। यह दो तरीके से हो संभव हो सकता है। पहला तो आता है गोल्डीलॉक्स जोन में स्थित मंगल ग्रह जैसे खगोलीय पिंडों पर हैबिटेशन होता है कि गोल्डीलॉक्स जोन के संदर्भ में देखा जाए तो इसमें पिंड अपने तारे की इतनी दूरी से परिक्रमा कर रहे होते हैं जहां पर तरल पानी में ही रह सके, तरल रूप में रह सके। और इसका मतलब होता है कि उस पिंड का तापमान ना अधिक होना चाहिए ना अधिक गर्म होना चाहिए और मनुष्य के रहने के लिए इस तरह की परिस्थिति अनिवार्य होगी। अब आता है कैप्सूल मॉड्यूल, जो कि दूसरा मॉड्यूल है जिसके अंतर्गत स्पेस हैबिटेट्स का निर्माण करना होता है। इस कैप्सूल मॉडल के अंतर्गत ये होता है कि यह मानव के रहने के लिए आवश्यक परिवेश से युक्त होंगे और ये सौरमंडल में कहीं भी स्थापित हो सकते हैं, जैसे उदाहरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन। अब आता है स्टैनफोर्ड टोरस और ओ नील सिलेंडर को अंतरिक्ष में आत्मनिर्भर हैबिटेट के रूप में प्रस्तावित किया गया है। ये माइक्रोग्रेविटी परिवेश में कृषि एवं अन्य गतिविधियों में अनुकूल हो सकता है। स्टैनफोर्ड टोरस नासा द्वारा प्रस्तावित है, जो कि एक टॉयराइड या टोनेट के आकार का स्पेस स्टेशन होता है, जिसमें एक केंद्रीय हब होगा जो कि घूर्णन करती एक बाहरी रिंग जैसा होता है। चलिए तो जानते हैं गोल्डीलॉक्स जोन के बारे में, जैसा कि इसमें उल्लेख किया गया था। गोल्डीलॉक्स जोन यह वह क्षेत्र होता है जहां पर मानव की बसने योग्य क्षेत्र, जो भी किसी तारे के आसपास का क्षेत्र होता है, जहां मौजूद ग्रह पर जल के तरल अवस्था में बने रहने के उपयुक्त तापमान होता है। मतलब कि तारे के, ये आपका स्टार है तो स्टार के आसपास के रहने का क्षेत्र जो होता है, स्टार के आसपास के रहने का जो क्षेत्र होता है वह मौजूद ग्रहों के जल के तरल अवस्था में बने रहने के लिए उपयुक्त तापमान निर्धारित करता है।
अब आता है कि संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन, भारत जैसे जो देश हैं वहाँ पर अंतरिक्ष स्टेशन यात्रियों को चंद्रमा पर भेजने और अंतरिक्ष में रहने की संभावना का पता लगाने के लिए पहल कर रहे हैं और एलोन मस्क जैसे अंतरिक्ष क्षेत्र से जुड़े निजी उद्यमियों ने भी मंगल ग्रह पर स्थायी मानव कॉलोनी के निर्माण और इस दिशा में पहलों को समर्थन करने की इच्छा व्यक्त की हुई है। चलिए तो जानते हैं कि अंतरिक्ष में आवास के आखिर क्या लाभ हो सकते हैं। पहला तो आता है वैज्ञानिक संदर्भ में देखा जाए तो यह दूसरों ग्रहों पर जीवन से संबंधित प्रश्नों के उत्तर मिल सकते हैं। साथ ही साथ इसमें वैज्ञानिक समुदाय के साथ बच्चों को भी विज्ञान और भावी अंतरिक्ष अन्वेषण में रुचि पैदा करने के लिए प्रेरित करेगा। तो ये पहला फैक्टर है। दूसरा इसका प्रॉफिट आता है आर्थिक के संदर्भ में कि अंतरिक्ष पिंडों से कच्चे माल जैसे सोना, चांदी, प्लेटिनम आदि का दोहन किया जा सकता है और अंतरिक्ष में आवास से जुड़े प्रौद्योगिकी के विकास से नए क्षेत्रों का विकास होगा जो रोजगार के अवसर पैदा कर सकते हैं, जैसे उदाहरण के तौर पर लाइफ सपोर्ट, रेडिएशन शील्ड आदि का विकास करना। तीसरा आता है वैश्विक चुनौतियों के समाधान के संदर्भ में कि इसमें वैश्विक साझेदारी और अन्वेषण की क्षमताओं से बढ़ोतरी होती है, जो कि क्षुद्र ग्रह के टकराने जैसी विनाशकारी घटनाओं से पृथ्वी को बचाने हेतु अंतर्राष्ट्रीय तैयारियों को आगे बढ़ाने में मदद मिलती है। अन्य लाभ के संदर्भ में देखा जाए तो अंतरिक्ष में आवास के लिए तैयार किए गए नए मटेरियल हमारी ज़िंदगी के दूसरे पहलुओं में भी काम आ सकते हैं। जैसे उदाहरण के लिए पहले नाइटिंगेल का इस्तेमाल सिर्फ सैटेलाइट में होता था, अब इसे दांतों के डॉक्टर भी दांतों की संरचना को सही करने हेतु ब्रेसेस के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं, इसके अंतर्गत आता है। स्पेस हैबिटेशन से जुड़ी जो चिंताएं हैं उसके अंतर्गत पहली चिंता तो उत्पन्न ये होती है कि अंतरिक्ष अन्वेषण के लिए जो आवश्यक प्रौद्योगिकी और बुनियादी संरचना के विकास में अत्यधिक लागत आएगी। दूसरा आता है इसका जो कार्यान्वयन होगा उसमें परिचालन संबंधी चुनौतियां पैदा होगी। स्वास्थ्य पर भी इसके प्रभाव पड़ेंगे। अन्य ग्रहों में पर्यावरण को नुकसान होगा, जैसे अन्य ग्रहों में चंद्रमा पर मानव कॉलोनियां बसाने से या पर्यावरण में बदलाव संभव है। फिर आता है कानूनी एवं राजनीतिक चिंताएं होती हैं, जिससे आकाशीय पिंडों में संसाधनों के स्वामित्व, गवर्नेंस तथा अंतरिक्ष गतिविधियों के विनिमय से संबंधित मुद्दे शामिल होते हैं। नैतिक मुद्दे के संदर्भ में देखा जाए तो एलियन प्लेनेट्स के आंतरिक मूल्यों के संभावित क्षरण से नैतिकता संबंधी चिंताएं पैदा होती हैं। अब आता है बाह्य अंतरिक्ष के गवर्नेंस के लिए, इसके तहत जो U N C O P U O S के तहत जो अंतरिक्ष अंतर्राष्ट्रीय संधियां चल रही हैं उसके बारे में। बाह्य अंतरिक्ष संधि में यह चंद्रमा और अन्य खगोलीय पिंडों सहित बाह्य अंतरिक्ष के अन्वेषण और उपयोग हेतु देश की गतिविधियों को शासित करने के सिद्धांतों पर सम्मिलित होता है। इसके अंतर्गत ये बचाव समझौता भी किया गया है और इसमें मून एग्रीमेंट जो कि चंद्रमा और अन्य खगोलीय पिंडों में देशों की गतिविधियों को शासित करने वाला समझौता भी शुरू किया गया है और लाइबिलिटी कन्वेंशन भी इसमें इससे संबंधित और रजिस्ट्रेशन कन्वेंशन भी इसके अंतर्गत आता है। आगे की राय में देखा जाए तो इसमें आता है जैसे संसाधनों का उपयोग करना, तकनीकी विकास और अंतरिक्ष संसाधनों के खनन और प्रसंस्करण में नई प्रौद्योगिकियों का विकास करना, हैबिटेट ग्रहों का स्वामित्व करना जिसके वैश्विक सहयोग की आवश्यकता रहे, नैतिक विचार होना जिससे विचार विमर्श के अलावा साझा अधिकारों और जोखिम से जुड़े जिम्मेदारी और न्याय में भी जरूरी होगा, परस्पर सहयोग करना जो अंतरिक्ष में मानव की पहुंच को बढ़ाने के लिए राष्ट्रों के बीच सहयोग करता हो। निष्कर्ष के तौर पे देखा जाए तो इसमें स्पेस हैबिटेशन के लिए सभी देशों के ट्रस्टीशिप सिद्धांत का पालन करना चाहिए और इसके तहत अन्य ग्रह पर अंतरिक्ष में मानव के अलावा अन्य प्राणियों और उन ग्रहों के पर्यावरण के संरक्षण में जिम्मेदारी लेना भी शामिल होता है। अब आता है राष्ट्रीय क्वांटम मिशन के बारे में। हाल ही में राष्ट्रीय क्वांटम मिशन ने मिशन गवर्निंग बोर्ड की पहली बैठक आयोजित की हुई है। राष्ट्रीय क्वांटम मिशन के कार्यान्वयन रणनीति और समय सीमा के साथ मिशन कोऑर्डिनेशन सेल के गठन की चर्चा की गई है। चलिए तो सबसे पहले जानते हैं इस सेल के बारे में, फिर जानेंगे नेशनल काउंटर, क्वांटम मिशन के बारे में और मिशन की गवर्निंग बॉडी के संदर्भ में, जो कि इसकी पहली बैठक आयोजित हुई है। मिशन कोऑर्डिनेशन सेल जिसकी हाल ही में एक गठन को लेकर चर्चा में रहा, उसके संदर्भ में देखा जाए तो यह एक एन क्यू एम माने यानी कि राष्ट्रीय क्वांटम मिशन की एक समन्वयक एजेंसी के तौर पर इसे स्थापित किया जाएगा और इस मिशन का जो सचिवालय है उसे विज्ञान प्रौद्योगिकी विभाग या डी एस टी के साथ मिलकर कार्य करेगा और इसकी स्थापना विज्ञान प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा निर्धारित संसाधनों में की जाएगी और इस संस्थानों का चयन मेरिट और इन संस्थानों की मौजूदा अवसंरचना के आधार पर किया जाएगा। यह मिशन प्रौद्योगिकी अनुसंधान परिषद के समग्र पर्यवेक्षण और मार्गदर्शन के तहत कार्य करता है, जिसमें उसका परियोजना प्रस्तावों का चयन करेगा और इससे मिशन के तहत फंड प्रदान किया जाएगा। इसके अंतर्गत आता है नेशनल क्वांटम मिशन के बारे में। यह जो मिशन है भारत सरकार द्वारा स्थापित एक फ्लैगशिप पहल है जिसे 2023 से 2031 तक की अवधि के बीच लागू किया जाता है और इसका उद्देश्य भारत में क्वांटम प्रौद्योगिकियों को ग्लोबल लीडर के रूप में बनाना होता है। इसका लक्ष्य वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान एवं विकास को बढ़ावा देना है तथा क्वांटम प्रौद्योगिकी में उपयोगी और नवाचार आधारित इकोसिस्टम को स्थापित करना होता है। इसका उद्देश्य ये अगले आठ साल की अवधि के लिए निम्नलिखित उद्देश्यों को प्राप्त करना। पहला तो क्वांटम संचार नेटवर्क को 2000 किलोमीटर तक करना, क्वांटम कंप्यूटिंग पावर को 1000 क्यूबिट्स की प्रोसेसिंग में करना, मैग्नेटोमेट्री और परमाणु घड़ियां का आगे बढ़ाया जाना और क्वांटम मटेरियल के डिजाइन विकसित करना इसके अंतर्गत आता है। अब आता है क्वांटम प्रौद्योगिकी के बारे में कि आखिर क्वांटम प्रौद्योगिकी होता क्या है। क्वांटम मैकेनिज्म एटॉमिक और सब एटॉमिक पार्टिकल के स्तर पर पदार्थ और उसकी ऊर्जा के साथ उसके पदार्थ के इंटरेक्शन का अध्ययन करता है, जो कि क्वांटम एंगलमेंट और क्वांटम सुपरपोजिशन इसमें शामिल होता है, जिसमें क्वांटम एंगलमेंट जो होता है वह भौतिकीय परिघटना होती है, जहां दो क्वांटम सिस्टम एक दूसरे के साथ संबद्ध किए जाते हैं, जिससे एक सिस्टम को मापने से दूसरे सिस्टम की स्थिति का तुरंत निर्धारण हो जाता है। और दूसरी आती है सुपरपोजिशन, जो कि यह क्वांटम सिस्टम का एक मूलभूत गुण होता है, जिसमें पार्टिकल एक ही समय में केवल इस ही निश्चित अवस्था की बजाय एक कई अवस्थाओं से मौजूद रहते हैं, इसके अंतर्गत आता है।
मिशन के महत्व को देखा जाए तो इसमें ग्लोबल लीडर बनाना, अनुसंधान एवं विकास को बढ़ावा देना, सुरक्षित संचार करना इसके प्रमुख इंपॉर्टेंस होता है। इसके चार थेमेटिक हब होते हैं, जिसमें आपका पहला आता है quantum computing, quantum communication, quantum sensing और मेट्रोलॉजी, और फिर आता है क्वांटम मटेरियल और उपकरण इसके अंतर्गत आता है। अब आता है एनक्यूएम से संबंधित क्या चुनौतियां हैं। पहली तो आती है अनुसंधान पर कम व्यय करना, दूसरी आती है निजी निवेश का अभाव होना, कुशल कार्यबल की कमी होना, अवसंरचना उपलब्ध नहीं होना, बौद्धिक संपदा अधिकार विनिमय की व्यवस्था, साइबर सुरक्षा से संबंधित खतरे होना और इसके अंतर्गत आता है। आगे की राय में देखा जाए तो निजी निवेश को आकर्षित करना, विशेष प्रशिक्षण कार्यक्रम को तैयार करना, क्षेत्रीय स्तर पर अवसंरचना के विकास को बढ़ावा देना, बौद्धिक संपदा से संबंधित स्पष्ट दिशा निर्देश तैयार करना, एक समर्पित विनियामकीय संस्था की स्थापना करना, प्रौद्योगिकी हस्तांतरण को सुविधाजनक बनाना और क्वांटम क्रिप्टोग्राफी अनुसंधान में निवेश करना शामिल होता है। तो इसके संदर्भ में ये प्रमुख सुझाव दिए गए। अब आता है नेक्स्ट टॉपिक चौथी औद्योगिक क्रांति के बारे में कि तेलंगाना मैंने हैदराबाद में centre for fourth industrial revolution की स्थापना हेतु विश्व आर्थिक मंच के साथ एक समझौता किया हुआ है। तो किसके द्वारा ये समझौता किया गया है? हैदराबाद ने विश्व आर्थिक मंच के साथ यह समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया। चलिए तो जानते हैं कि आखिर ये फोर्थ क्रांति होती क्या है और चौथी औद्योगिक क्रांति की आखिर आवश्यकता क्यों रही। यह शब्द जो है 2016 में विश्व बैंक विश्व आर्थिक मंच के संस्थापक क्लाउस श्वाब के द्वारा प्रस्तुत किया गया था, जिसमें उन्होंने फोर इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन का अर्थ बताया था कि कृत्रिम बुद्धिमत्ता, एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग, आभासी वास्तविकता और इंटरनेट ऑफ थिंग्स जैसी नई प्रौद्योगिकियों के सहयोग से विनिर्माण उद्योग का डिजिटल परिवर्तन होना है। किस किस चीज़ से? इन कृत्रिम बुद्धिमत्ता, एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग, आभासी वास्तविकता या ऑगमेंटेड रियलिटी और इंटरनेट ऑफ थिंग्स के माध्यम से विनिर्माण उद्योग को डिजिटल परिवर्तन करना होता है। इसका उपयोग स्मार्ट फैक्ट्रियों की अवसंरचना को संदर्भित करने के लिए किया जाता है, जो कि पूरी तरह से साइबर भौतिक सिस्टम से जुड़े होते हैं और जिनमें भौतिक और डिजिटल पहलुओं को एक दूसरे से जुड़े होते हैं। भारत में फोर I R के लाभ को देखा जाए तो इसके अंतर्गत आता है कि यह निम्नलिखित के कारण बेहतर डिजिटल अवसंरचना और बड़े पैमाने पर उत्पादकता में उछाल करता है। जैसे डिजिटल संचार में आता है अरबों लोगों और चीज़ों या वस्तुओं को जोड़ने में संचार के नए रास्ते खुलना, डिजिटल ऊर्जा होना जो कि ऊर्जा उत्पादन और मांग में मेल खाने वाले गतिशील स्मार्ट पावर ग्रिड का एकीकरण होना, डिजिटल स्वास्थ्य के संदर्भ में कि यह कहीं से भी कनेक्टेड स्वास्थ्य देखभाल को दूरस्थ रूप से सक्षम बनाना है। Three D printing, machine learning, data analytics और आई इंटरनेट ऑफ थिंग जैसे के क्षेत्र में जनसांख्यिकी, मांग एवं निर्णायक प्रशासक जैसे कारकों का उपयोग करके भारत स्वयं वैश्विक विनिर्माण केंद्र के रूप में विकसित कर रहा है। भविष्य के लिए कार्यबल सृजन करना, लचीली और कुशल आपूर्ति श्रृंखला, स्पिल ओवर प्रभाव होना और ये से मूल्य श्रृंखला में व्यवसायों, उपभोक्ताओं, हितधारकों के लिए उत्पादकों और सेवाओं की आसान पहुंच संभव होना है।
चौथी औद्योगिक क्रांति के लाभों को दोहन करने पर भारत के समक्ष कुछ चुनौतियां हैं। पहली तो आती है आर्थिक चुनौती। आर्थिक चुनौती में देखा जाए तो कम वेतन, कम कौशल, कम कौशल, कम वेतन, उच्च कौशल, अधिक वेतन के कारण असमानता बढ़ती है, जिससे सामाजिक तनाव भी बढ़ता है। बड़े पैमाने पर बेरोजगारी का भय होता है, जो कि विनिर्माण गतिविधियों में पूंजीवादी उपकरणों की बढ़ोतरी श्रम बाजार में बाधा उत्पन्न कर सकती है और इस सस्ते श्रम में लाभ में कटौती करके भारत जैसी अर्थव्यवस्थाओं को नुकसान पहुंचा सकता है। और इसके अलावा मशीनीकरण से श्रमिकों का विस्थापन पूंजी पर रिटर्न और श्रम पर रिटर्न के बीच अंतर को बढ़ा सकता है। डिजिटल पर्यावरण फुटप्रिंट के कारण पड़ने वाले पर्यावरणीय प्रभाव की एक समस्या है। साइबर चुनौतियों से निपटने के लिए निजता का खतरा, फेक न्यूज का तेजी से फैलाना आदि इसके अंतर्गत शामिल है। नैतिक मुद्दे के संदर्भ में आता है कि डिजिटल प्रौद्योगिकियों की व्यापकता में असंतोष को बढ़ावा मिलता है। इसमें भारत द्वारा उठाए गए कदमों में आता है पहला तो the centre for growth industrial revolution, जो कि भारत महाराष्ट्र सरकार के सहयोग से इसे शुरू किया गया था। डब्ल्यू ई एफ विश्व आर्थिक मंच और महाराष्ट्र सरकार के सहयोग से, जिसमें नीति आयोग द्वारा इसे समन्वित किया गया था। दूसरी आती है कृषि नवाचार के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पहल, जो कि भारत के लिए कृषि बदलाव का समर्थन कर रही है। शहरी रूपांतरण, जो कि स्मार्ट सिटी मिशन के तहत साझेदारी और India hub for urban transformation भविष्य के टिकाऊ शहरों के लिए उभरती प्रौद्योगिकियों का उपयोग कर रहा है। यूनिसेफ के साथ साझेदारी में एजुकेशन 4.0, जो कि फाउंडेशन साक्षरता और संख्यात्मक स्कूल टू वर्क ट्रांजैक्शन आदि के लिए रोड मैप बना सकता है। मेघालय में फर्स्ट हेल्थ केयर की तर्ज पर फर्स्ट कैंसर केयर विकसित किया गया है। Smart advance manufacturing and rapid transmission transformation hub, जो कि उद्योग भारत 4.0 में भारतीय उद्योग मंत्रालय की एक पहल है। तो ये भारत द्वारा उठाए गए प्रमुख कदम होते हैं। चलिए तो जान लेते हैं इसके अंतर्गत ए एडवांस मैन्युफैक्चरिंग के संदर्भ में, जो कि एक डेटा के तौर पर एक डायग्राम बना के दिया गया, जिसमें ये आपका उद्योग क्षेत्र इसके अंतर्गत आता है। स्मार्ट फैक्ट्री, जिसमें industrial internet of thing, big data analytics, advance robotics, artificial intelligence and machine learning, cloud computing और एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग इसके अंतर्गत आता है। Nano technology, new material, advance digital उत्पादन प्रौद्योगिकियां और अन्य क्षेत्र इसमें शामिल होते हैं। अब आता है औद्योगिक क्रांति के चरण में, जो कि इसमें चार तरीके का चरण चला। पहला जो चरण था वह मशीनीकरण, जल शक्ति, भाप और इंजन से था। दूसरा जो चरण आया वह बड़े पैमाने पर उत्पादन, असेंबली लाइन, विद्युतीकरण। तीसरे में तृतीय और ऑटोमेशन हुआ और चतुर्थ में साइबर फिजिकल सिस्टम इसके अंतर्गत लागू हुआ। तो ये औद्योगिक क्रांति के विभिन्न चरण हैं। अब आता है निष्कर्ष के तौर पर देखते हैं कि यह जो प्रौद्योगिकी है वह प्रौद्योगिकी संचालित परिवर्तन से कहीं अधिक होती है। इसमें एक समावेशी और मानव केंद्रित भविष्य में बनने में सभी की मदद करने का एक अवसर होता है। हालांकि प्रौद्योगिकी का जो आनुपातिक और विघटनकारी प्रकृति को इस तरह से नियंत्रित किया जाना चाहिए जो संभावित दुरुपयोग या नुकसान को कम किया जा सके और सामाजिक लाभ इससे अधिकतम हो, इसके संदर्भ में आता है। अब आता है लिथियम के बारे में कि हाल ही में भारत और अर्जेंटीना ने अर्जेंटीना में लिथियम अन्वेषण और खनन परियोजना के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए।
इस समझौते पर खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड और अर्जेंटीना की सरकारी स्वामित्व वाली खनन और ऊर्जा कंपनी के बीच हस्ताक्षर किए गए हैं, जो कि भारत को लवणीय या खारे जल का सांद्र विलयन प्रकार के लिथियम अन्वेषण के हेतु तकनीकी और परिचालन अनुभव प्राप्त होता है। लिथियम के बारे में कि लिथियम एक सफ़ेद सोना होता है जो कि नरम चांदी और जैसी सफ़ेद क्षारीय धातु होती है, जिसका घनत्व सभी धातुओं की तुलना में सबसे कम और जल के साथ तीव्र अभिक्रिया करता है। इसमें एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम के साथ लिथियम धातु जैसी मिश्र धातु बनाई जाती है, जिससे इसकी मजबूती में सुधार होता है और इसका वजन भी कम होता है। तो इसमें ये लिथियम के बारे में बताया गया। अब आता है लिथियम के दोहन के संदर्भ में कि लिथियम का दोहन और इसका उपयोग किस तरीके से होता है। लिथियम का दोहन के संदर्भ में देखा जाए तो यह प्रकृति में धातु के रूप में नहीं पाया जाता है। लगभग ये सभी जो आग्नेय चट्टानों और उनके अन्य खनिजों के कई झरनों के जल में मामूली मात्रा में संयुक्त रूप से पाया जाता है और लिथियम युक्त कुछ महत्वपूर्ण खनिज भी होते हैं, जिनमें स्पोडुमिन, पेडालाइट, लेपिडोलाइट और एम्बिलिगोनाइट आता है। इस धातु में पिघले हुए लिथियम क्लोराइड और पोटेशियम क्लोराइड के इलेक्ट्रोलिसिस द्वारा इसे प्राप्त किया जाता है और वर्तमान में अधिकांश लिथियम का जो उत्पादन है, जिसमें चिली, बोलीविया, अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया और संयुक्त राज्य अमेरिका में आता है। और लिथियम ट्रायंगल में कौन कौन आता है? चिली, बोलीविया और अर्जेंटीना जो है वह लिथियम ट्रायंगल में आती है। अब आता है इसके संदर्भ में कि मैं अब भारत के संदर्भ में भी देख लेते हैं कि भारत में कहाँ कहाँ पाया जाता है। जैसे भारत में आपका राजस्थान में, जम्मू कश्मीर में, अरुणाचल प्रदेश में, झारखंड में, छत्तीसगढ़ में, मेघालय में और नागालैंड राज्य में ये भारत में ये पाया गया है और इसमें 18 परियोजनाएं इसके अंतर्गत भी शुरू की गई हैं। अब आता है कि लिथियम के उपयोग के बारे में। लिथियम का जो उपयोग है, इसमें इसका उपयोग मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, डिजिटल कैमरे, इलेक्ट्रिक वाहनों और रिचार्जेबल बैटरी के लिए किया जाता है। इसे हार्ट पेसमेकर, खिलौने, घड़ियों आदि के लिए नॉन चार्जेबल बैटरी के रूप में बनाने में भी उपयोग होता है। मैग्नीशियम लिथियम मिश्र धातु का उपयोग युद्धपोत, टैंक, हवाई जहाज आदि के लिए कवच प्लेट बनाने में किया जाता है। एल्यूमिनियम लिथियम मिश्र धातु का उपयोग विमान, साइकिल फ्रेम और उच्च गति वाली ट्रेनों में किया जाता है। लिथियम ऑक्साइड का उपयोग विशेष प्रकार के गिलास और गिलास सेरेमिक में किया जाता है। लिथियम क्लोराइड अभी तक ज्ञात सर्वाधिक हाइड्रोस्कोपिक मटेरियल में से एक है। इसका उपयोग एयर कंडीशनिंग और इंडस्ट्रियल ड्राइंग सिस्टम में किया जाता है। लिथियम स्टेरेट का उपयोग लुब्रिकेंट के निर्माण में किया जाता है और इसके निर्माण के लिए हर जगह तथा उच्च तापमान वाले जगहों पर भी बेहतर ढंग से कार्य करता है, इसके संदर्भ में आता है। अब आता है कि लिथियम भंडार के दोहन के लिए क्या क्या चुनौतियां हैं। पहली चुनौती तो आती है कि लंबी विकास की अवधि होना, निष्कर्षण की चुनौती आना, पर्यावरण प्रदूषण, मानवाधिकार से संबंधित मुद्दे, तकनीकी चुनौतियां और भारतीय खनन में विद्यमान सामाजिक चुनौतियां इसके अंतर्गत पैदा होती हैं।
अब आता है इसके संदर्भ में जो पहले स्टार्ट की गई हैं, जो कि महत्वपूर्ण पहले हैं, जिसमें पहली आती है खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड, जो कि 2019 में इसे स्थापित किया गया था। यह national aluminium company limited, Hindustan copper limited और mineral exploration and consultancy limited की संयुक्त उद्यम कंपनी है। यह विदेशों में लिथियम के साथ साथ अन्य रणनीतिक खनिजों की पहचान, अधिग्रहण, विकास, प्रसंस्करण और व्यावसायिक दृष्टि से उपयोग करता है ताकि भारत में इनकी आपूर्ति की जा सके। Australia India critical minerals investment partnership, जिसके तहत ऑस्ट्रेलिया में और उनके अन्वेषण के लिए पांच टारगेट प्रोजेक्ट हैं, जिसमें दो लिथियम और तीन कोबाल्ट की पहचान की गई है। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण में देश के विभिन्न हिस्सों में लिथियम भंडार की खोज कर रहा है, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है आपका ग्राफीन के बारे में। ग्राफीन क्या है? ग्राफीन के संदर्भ में हाल ही में क्या न्यूज रही है? ग्राफीन जो है हाल ही में सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा सचिव ने केरल के दो महत्वपूर्ण केंद्रों का शुभारंभ किया है। तो इसके अंतर्गत कौन कौन से दो महत्वपूर्ण केंद्र रही हैं? पहला तो आया है कि पहला केंद्र का जो नाम है centre for of excellence in intelligent internet of things sensors है, और दूसरा आता है भारत का प्रथम ग्राफीन केंद्र India innovation centre for graphene, इसका नाम दिया गया है। तो ये भारत में दो महत्वपूर्ण केंद्र का स्थापना की गई है। कहाँ पर है? केरल राज्य में। यह सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी के माध्यम से इलेक्ट्रॉनिक प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा इसको शुरू किया गया। चलिए तो जानते हैं इसके संदर्भ में कि आई आई सी जी को जो पहला ग्राफीन सेंटर बनाया गया है उसके संदर्भ में। इस ग्राफीन सेंटर में को केरल में digital university, centre for material for electronic technology और टाटा स्टील लिमिटेड की एक संयुक्त उद्यम है, जो कि इस मंत्रालय के द्वारा वित्त पोषित है। इसका लक्ष्य ग्राफीन तथा टू डी एम के क्षेत्रों में अनुसंधान, विकास, नवाचार क्षमता को बढ़ावा देना होता है। ग्राफीन के बारे में, ग्राफीन जो है ये ग्रेफाइट से प्राप्त होता है, जिसमें पेंसिल के लेड से यह ग्रेफाइट बनी होती है। इसमें एक मिलीमीटर ग्रेफाइट में ग्राफीन की तीन मिलियन परत होती है। यह कार्बन परमाणुओं के लिए एक परमाणु जितनी मोटी परत होती है, जो शहद के छत्ते की तरह षष्ठकोणीय आकार में व्यवस्थित होती है। यह कार्बन द्विआयामी आयामी रूप से होता है, जिसमें ग्राफीन को ग्रेफाइट, टोल टार, कोल टार या स्लेक इन तीनों में मिश्रण को अक्रिय वातावरण में गर्म करके तैयार किया जाता है। ग्राफीन की विशेषताओं को देखा जाए तो पहला आता है सबसे मजबूत सामग्री। यह स्टील के 200 गुना मजबूत होने पर 6 गुना हल्का होती है। दूसरा आता है उच्च तापीय चालकता, जो कि ग्राफीन के कमरे के तापमान में 5000 वाट मेगा तक की तापीय चालकता होती है, जो कि अधिकांश अन्य सामग्रियों की तुलना में बहुत अधिक होती है। उच्च विद्युत चालकता होती है, सतह पर उच्च क्षेत्रफल अपारगम्य होती है, जो कि गैसों के लिए अपारगम्य मानी जाती है। अब आता है इसके पारदर्शी भी होती है, लचीली, बड़ा सतह क्षेत्र भी कवर करती है, जो कि उसको सक्षम बनाती है। रासायनिक अस्थिरता होती है और जैव अनुकूलनता की स्थिति इसके अंतर्गत आती है।
ग्राफीन के उपयोग के संदर्भ में देखा जाए तो ग्राफीन को 21वीं सदी की अद्भुत सामग्री के रूप में जाना जाता है, क्योंकि इसमें विभिन्न उद्योगों में क्रांति लाने की विशाल क्षमता मौजूद है और इसका निम्नलिखित क्षेत्रों में उपयोग किया जाता है। जैसे पहला आता है इलेक्ट्रॉनिक उपयोग में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, दूसरा ऊर्जा भंडारण में, तीसरा चालक फिल्मों में, चौथा सामग्री को मजबूत बनाने में, पांचवा ऊष्मा के प्रबंधन में, छठा सेंसर में, आठवां बायोमेडिकल उपकरण में, नौवां जल को साफ करने में, कोटिंग और फिल्म के संदर्भ में और हल्की सामग्री के संदर्भ में इसका उपयोग किया जाता है। संबंधित सुर्खियों को देखा जाए तो आई आई सी जी के साथ centre of excellence in intelligence internet of thing sensor को शुभारंभ किया गया है, जिसका उद्देश्य इंक्यूबेशन फैसिलिटी बनाना, intelligence internet of things centre में क्षमता निर्माण करना है और इसमें एक नवाचार को बढ़ावा देना होता है। तो ये कहाँ पर स्थापित किए गए हैं? केरल में किए गए हैं। दो ये प्रमुख सेंसर्स की स्थापना की गई है। नेक्स्ट आता है एडवांस ड्राइवर असिस्टेंस सिस्टम के बारे में। यह जो सिस्टम है यह विभिन्न रिपोर्ट्स के अनुसार भारत में एडवांस ड्राइवर असिस्टेंस सिस्टम की मांग में बढ़ोतरी के लिए हुई है। साथ ही यह भारत के लिए एक उभरते हुए बाजार के रूप में सामने आ रहे हैं। इसके अंतर्गत यह होते क्या है इसको देखते हैं कि यह एक इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम का सेट होता है जो कि ड्राइवरों की सुरक्षा बढ़ाने, वाहन के प्रदर्शन में सुधार करने और अन्य सुविधाएं प्रदान करने के लिए वाहनों में लगाया जाता है। यह वाहन के आसपास के परिवेश की निगरानी करने और संभावित खतरे का पता लगाने के लिए सेंसर, कैमरे, रडार और अन्य एडवांस प्रौद्योगिकियों के उपयोग को संभव करता है और ग्राहकों की मांग के अनुसार बाजार में विभिन्न स्तर के लिए ए डी ए एस इसमें मौजूद होता है। ए डी ए एस के प्रकार को देखा जाए तो ये मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। इसमें सक्रिय ए डी ए एस आता है, दूसरा आता है निष्क्रिय ए डी ए एस। सक्रिय ए डी ए एस में ये प्रणालियाँ ड्राइवर की गंभीर परिस्थितियों में सक्रिय रूप से हस्तक्षेप करती हैं और ड्राइवर की सहायता प्रदान करती है। साथ ही स्वचालित सुधारात्मक कार्रवाई में भी मदद करती है। जैसे उदाहरण के तौर पर वाहनों के टकराने से बचाने के लिए प्रणालियाँ, लेन कीप असिस्ट सिस्टम और स्वचालित आपातकालीन ब्रेकिंग सिस्टम आता है। निष्क्रिय ए डी ए एस के अंतर्गत यह ड्राइविंग प्रक्रिया में सीधे हस्तक्षेप किए बिना ड्राइवर को जानकारी और अलर्ट प्रदान करने तक सीमित होती हैं। जैसे उदाहरण के लिए blind spot monitoring system, lane departure चेतावनी प्रणाली, यातायात संकेत पहचानना इसके अंतर्गत आता है। इसके लाभ को देखा जाए तो सड़क समग्र सुरक्षा में सुधार होगा, बेहतर यातायात प्रबंधन होगा, आयात और सुविधा में वृद्धि होगी, पर्यावरणीय प्रभाव होगा। भारत में ए डी ए एस के बढ़ती मांग के कारण कौन कौन से हैं? पहला तो ये कि अधिकांश कार निर्माता अपने मिड सेगमेंट्स रेंज के वाहनों में ए डी ए एस की पर्याप्त सुविधा प्रदान करने में लगे हैं। भारतीय उपभोक्ताओं में सुरक्षित वाहनों की मांग बढ़ रही है। सरकार द्वारा सड़क सुरक्षा बढ़ाने के लिए शिक्षा, इंजीनियरिंग और कानूनों के प्रवर्तन और आपातकालीन देखभाल को प्रोत्साहित किया जा रहा है और समय के साथ अधिक ए डी ए एस को प्रौद्योगिकी उपलब्ध हो रही है, इसके अंतर्गत आता है।
इसमें मौजूद चुनौतियों में देखा जाए तो पहला आता है गैर मानकीकृत सड़क अवसंरचना होना, दूसरा वहनीयता से जुड़े मुद्दे, तीसरा कनेक्टिविटी और डेटा, चौथा आता है साइबर खतरे, पांचवा ऋण त्रुटि और खराबी या हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर से संबंधित त्रुटियों, सेंसर की विफलताओं, कैलिब्रेशन से संबंधित त्रुटियां, गलत डेटा प्रोसेसिंग या खराब मौसम जैसे बाहरी प्रभावों के कारण होता है। मानवीय कारकों के संदर्भ में इसका एक प्रमुख आता है। अब आता है इसके अंतर्गत जान लेते हैं कि ये प्रक्रिया या ये सिस्टम होता क्या है, ये सिस्टम किस तरीके से वर्क करता है। इसमें ये सिस्टम जो है एडवांस ड्राइवर असिस्टेंट जो सिस्टम है, इसमें यह प्रक्रिया इस तरीके से चलती है कि यहाँ पर एक कार है तो यहाँ पर ये जो आपका रडार या लिडार वाला जो सिस्टम है ये इस तरीके से हाईलाइटेड है, तो जो कि आपातकालीन ब्रेक लगाना, पैदल यात्राएं का पता लगाना और टक्कर से बचाने के लिए park assistant, cross traffic alert और इसके अंतर्गत ये अनुकूलित क्रूज कंट्रोल बनाया गया। सराउंड व्यू इसमें दिया जाएगा, रियल कोलिजन वार्निंग के लिए surround view, park assistant, blind spot destination और सराउंड व्यू इसके अंतर्गत आता है। फिर नेक्स्ट आता है के डी ए एस के लिए प्रयुक्त उपकरण जैसे रडार का होना, लिडार का होना, कैमरा, अल्ट्रासोनिक, इंफ्रारेड और जी पी एस इसका उपयोग किया गया। ऑटोनॉमस ड्राइवरों के विभिन्न स्तरों में जिसमें जीरो से छः तक के स्तर निर्धारित किए गए हैं, जिसमें जीरो पर कोई स्वचालन नहीं होता है, एक पर चालक सहायता होती है, दो पर आंशिक स्वचालन होता है, तीन पर सशर्त स्वचालन, चार पर उच्च स्वचालन और पाँच पर पूर्ण स्वचालन होता है, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है नेक्स्ट इंडक्शन चार्जिंग के बारे में। इंडक्शन चार्जिंग भारत में स्वर्णिम चतुर्भुज के तहत आने वाले राजमार्गों को इलेक्ट्रिक वाहनों के चलने के लिए आवश्यक सुविधाएं उपलब्ध कराने हेतु इंडक्शन चार्जिंग तकनीक को अपनाने की योजना बनाई गई। इसका उद्देश्य है कि ई मोबिलिटी को बढ़ावा देना है। चलिए तो जानते हैं इंडक्शन या वायरलेस चार्जिंग आखिर होती क्या। ये जो चार्जिंग है वह वायरलेस चार्जिंग के नाम पे इन्हें जाना जाता है। इस चार्जिंग की एक ऐसी तकनीक होती है जिनमें चार्जिंग डिवाइस को वाहन के भौतिक संपर्क में लाने की आवश्यकता नहीं होती। इसमें दो कॉइन्स के कॉइल्स के बीच ऊर्जा स्थानांतरण करने के लिए विद्युत चुंबकीय क्षेत्र का उपयोग किया जाता है। तो इसमें विद्युत चुंबकीय क्षेत्र का प्रयोग किया जाता है दो कॉइल्स के बीच में, और इसमें कोई भी ऐसी तकनीक का उपयोग नहीं किया जाता है जिसके अंतर्गत इसमें एक भौतिक संपर्क न हो। इस प्रक्रिया में मुख्यतः इसे दो में से एक तरीका होता है। पहला तो ये कि विद्युत क्षेत्र द्वारा धातु के इलेक्ट्रोड के बीच कैपेसिटिव कपलिंग का उपयोग करके, और दूसरा आता है चुंबकीय क्षेत्र द्वारा तार के कॉइल्स के बीच इंडक्टिव कपलिंग का उपयोग करके। इंडक्टिव चार्जिंग बड़े पैमाने पर उपयोग की जाने वाली एक वायरलेस तकनीक होती है और यह चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है, जो कि ट्रांसफार्मर की इसी सिद्धांत के अंतर्गत कार्य करता है। इसके बाद आता है इसमें पहले सर्किट में ट्रांसमीटर भी कहा जाता है और दूसरे सर्किट को चुंबकीय क्षेत्र प्राप्त होता है। इंटरैक्टिव चार्जिंग के प्रकार को देखा जाए तो ये मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। पहला तो आता है स्थैतिक या स्थिर चार्जिंग, जो कि घरों कार्यालयों में प्रयुक्त होते हैं।
दूसरे आते हैं अर्ध तक गतिशील या क्रॉसी डायनेमिक या अवसर मिलने वाले चार्जिंग, और तीसरे आते हैं गतिशील डायनामिक या इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल चार्जिंग जो कि सड़कों और राजमार्ग पर होते हैं। इस चार्जिंग के अंतर्गत आता है कि चार्ज होने पर इलेक्ट्रिक व्हीकल में एक जगह पर स्थिर रहना पड़ता है और इसमें चार्जिंग में इस दौरान कुछ देर तक रुक कर चार्ज किया जाता है और इसमें इस विधि में वाहन मालिक अपने इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल को चलाते समय लगातार चार्ज कर सकते हैं। तो ये तीन का तरीके की अलग अलग चार्जिंग फैसिलिटी होती है जो कि इसमें होती है। अब आता है इंडक्शन चार्जिंग के क्या लाभ होते हैं। पहला तो ये आता है कि लगने वाले समय में कमी एवं सरल प्रक्रिया होगी, अधिक सुविधाजनक होगा, कम रखरखाव की आवश्यकता होगी, हर मौसम में चार्जिंग की सुविधा होगी और स्वचालित ड्राइविंग तकनीक के विकास में मदद मिलेगी। तकनीक को अपनाने में मौजूद चुनौतियां में जैसे उच्च लागत होना, दक्षता होना, इंटरऑपरेबिलिटी से जुड़े मुद्दे होना, स्थायित्व होना, सील्ड डिजाइनों से जुड़ी संबंधी सुरक्षा संबंधी चिंताएं और तकनीकी चिंताएं होना। आगे की राय में देखा जाए तो यह लंबे समय तक कमजोर विद्युत या चुंबकीय क्षेत्रों में संपर्क में रहने के कारण स्वास्थ्य पर पड़ने वाले नकारात्मक प्रभावों के आकलन के लिए जरूरी शोध किए जाने की आवश्यकता है। या इंडक्शन चार्जिंग सिस्टम के आसपास मौजूद जीव जंतुओं और अन्य वस्तुओं का पता लगाने के लिए तकनीक विकसित करने की आवश्यकता होती है, जिसमें सरकारी एजेंसियां वाहन निर्माताओं को तकनीकी कंपनियों के बीच सहयोग को बढ़ावा देने के लिए किया जाता है। अब आता है एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस के बारे में, जो कि हाल ही में राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र ने एंटीबायोटिक दवाओं के इस्तेमाल से संबंधित पहला मल्टीसेंट्रिक पॉइंट प्रिविलेंस सर्वे जारी किया है, जो कि एनसीडीसी केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के तहत कार्य करता है। चलिए तो जानते हैं सबसे पहले एनसीडीसी के बारे में, जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और यह जो होता है वह संचारी रोग के नियंत्रण को स्थायी उत्कृष्टता केंद्र के रूप में कार्य करने के लिए स्थापित किया गया था और इसे केंद्र को एनसीडीसी में बदल दिया गया, जो कि स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है। और इसमें बीमारियों के प्रसार की जांच करना होता है या माइक्रोबियल जीवों के कारण होने वाली विविध संचारी रोगों के लिए रेफरल नैदानिक सेवाएं प्रदान करना होता है। सर्वेक्षण के मुख्य बिंदुओं के संदर्भ में देखा जाए तो इसमें बिना टेस्ट की दवा देना, निवारक उपयोग होना, एंटीबायोटिक के उपयोग में 71.9% की वृद्धि होना इसके अंतर्गत आता है। Multi centric point prevalence survey या बहुकेंद्रित बिंदु प्रसार सर्वेक्षण, जिसमें सर्वेक्षण के तहत नवंबर 2021 से अप्रैल 2022 के बीच बारह पंद्रह राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेशों में इलाज के लिए मरीजों की मैपिंग की गई है, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस के बारे में। यह जो रेजिस्टेंस की स्थिति होती है वह बैक्टीरिया और कवक जैसे रोगजनक एंटीबायोटिक दवाओं के प्रति प्रतिरोधक क्षमता विकसित कर लेते हैं। इससे इन रोगजनकों का संबंधित एंट्रो एंटी माइक्रोबियल दवाइयों का कोई असर नहीं होता है, जो कि रोगाणुरोधी प्रतिरोध क्षमता विकसित करने के लिए इन सूक्ष्म जीवों को सुपरबग कहा जाता है, इसके अंतर्गत आता है। एएमआर के बढ़ते मामले के पीछे कारण क्या है? पहला तो यह है कि मनुष्यों में एंटीमाइक्रोबियल दवाओं का अत्यधिक उपयोग होना, कुक्कुट पालन या फार्म में पाले जाने वाले पशुओं में दुरुपयोग के कारण एएमआर के मामले में वृद्धि हुई है। स्वास्थ्य देखभाल प्रणाली में संक्रमण की रोकथाम और नियंत्रण के खराब तरीके को अपनाने के लिए एएमआर के मामले बढ़ रहे हैं। अस्पतालों, उद्योगों और शहरी बस्तियों के निकलने वाला अपशिष्ट एक कारण है। उपचार हेतु दिशा निर्देश में अनिश्चितता होना इसके अंतर्गत आता है। अब आता है डब्ल्यू एच ओ ने एंटीबायोटिक्स को तीन समूहों में वर्गीकृत किया है। पहला आता है एक्सिस, दूसरा आता है वॉच और तीसरा आता है रिजर्व। एक्सिस के अंतर्गत इसमें इस दवाओं को शामिल होती हैं जिनमें सामान्य प्रकार के रोगाणुओं के संक्रमण की स्थिति के उपचार की अधिक क्षमता होती है, जो कि एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस में विकसित होने की कम संभावना होती है, जिसमें एमिकासिन और डॉक्सीसाइक्लिन आदि आता है। और वॉच के अंतर्गत इनमें अधिक सेवन पर निगरानी रखने की आवश्यकता होती है, जिसमें शामिल एंटीबायोटिक दवाइयों के उच्च प्रतिरोध क्षमता विकसित हो सकती है, जैसे सेफबुपेराजोन, लिफोफ्लावेसिन होता है। और फिर आता है इसमें रिजर्व, जो कि इस श्रेणी में शामिल एंटीबायोटिक्स को अंतिम उपाय के रूप में इस्तेमाल किया जाता है और ऐसी एंटीबायोटिक्स शामिल है जो कि मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस रोगजनक के कारण होने वाले गंभीर संक्रमण के इलाज में आरक्षित होती है, जिसमें टेलबेंसिन और कोलिस्टिन फोर्थ इसमें शामिल होती है। इसके निहितार्थ को देखा जाए तो पहला आता है स्वास्थ्य सेवा पर प्रभाव, दूसरा स्वास्थ्य देखभाल की लागत में वृद्धि, आर्थिक प्रभाव होना, आउटब्रेक का बढ़ता प्रकोप और या खतरा और उपचार के लिए विकल्पों की कमी होना है। एक डेटा बेंच को देखा जाए कि 2019 में वैश्विक स्तर पर एक दशमलव सत्ताईस मिलियन लोगों की मृत्यु प्रत्यक्ष रूप से बैक्टीरियल एएमआर के कारण हुई थी। विश्व बैंक के अनुसार एएमआर के कारण 2050 तक स्वास्थ्य देखभाल पर एक ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर की अतिरिक्त लागत आएगी। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने एएमआर को मानवता के सामने आने वाले शीर्ष दस वैश्विक सार्वजनिक खतरों के लिए माना हुआ है। एएमआर के निदान के लिए किए गए उपाय में आता है, राष्ट्रीय स्तर पर किए गए उपाय में आता है। एएमआर की रोकथाम के लिए राष्ट्रीय कार्यक्रम की शुरुआत की गई है, जो कि बारहवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी और इसका समन्वय राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र के द्वारा किया जाता है। एएमआर के लिए राष्ट्रीय कार्य योजना 2017 में बनाई गई थी, जो कि वन हेल्थ अप्रोच और विभिन्न हितधारक मंत्रालयों और विभागों को शामिल करने पर फोकस किया गया। राजकीय मेडिकल कॉलेज प्रयोगशालाओं का नेशनल एएमआर निगरानी नेटवर्क है, जिसका उद्देश्य सार्वजनिक स्वास्थ्य के महत्व को देने के लिए रोगजनक रोगाणु जीवाणुओं की प्राथमिकता देना है। रेड लाइन जागरूकता अभियान, औषधि और प्रसाधन सामग्री नियम 1945, ऐसी फिक्स डोज कॉम्बिनेशन दवाओं पर प्रतिबंध लगा दिए जो कि हानिकारक हो, जिसमें केरल 2018 में anti microbial resistance strategic action plan लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है, जिसे 2017 में इस तर्ज पर शुरू किया गया था। वैश्विक स्तर पर किए गए उपाय में आता है पहला global anti microbial resistance and use surveillance, जिसे 2015 में शुरू किया गया था, जो कि एक व्यापक वैश्विक प्रणाली है। दूसरा आता है विश्व रोगाणुरोधी जागरूकता सप्ताह, जिसके अंतर्गत यह वन हेल्थ से जुड़े हितधारकों और अन्य नीति निर्माताओं के साथ मिलकर जनता के बीच जागरूकता, समझ को बढ़ाने और सर्वोत्तम प्रथाओं को विकसित करने के लिए शुरू किया जाने वाला एक वैश्विक अभियान आता है।
आगे की राय में देखा जाए तो इसमें पहला आता है दवाओं के उचित उपयोग को प्रोत्साहन देना, औषधि और प्रसाधन सामग्री नियम 1945 का सख्त कार्यान्वयन होना, इसमें रेजिस्टेंस स्ट्रेन का शीघ्र पता लगाने के लिए लोग रोगजनकों की निगरानी और मॉनिटरिंग करना, मजबूत टीकाकरण कार्यक्रम होना, खराब गुणवत्ता और निम्न मानक वाले एंटी एंटी माइक्रोबियल दवाओं के उत्पादन एवं बिक्री पर बैन लगाना, पशुचारी के उत्पादन में एंटीबायोटिक्स के स्थान पर अन्य विकल्पों के उपयोग को बढ़ावा देना, शिक्षा और जागरूकता कार्यक्रम इसके अंतर्गत आता है। अब आता है फिक्स डोज कॉम्बिनेशन दवाओं के बारे में। केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन ने पांच कंपनियों को कंपनियों को पांच फिक्स डोज कॉम्बिनेशन दवाओं के उत्पादन और मार्केटिंग की अनुमति दी है। इन दवाओं पर पिछले साल प्रतिबंध लगा दिया गया था। पहले इन्हीं दवाओं पर प्रतिबंध लगा दिया गया था, लेकिन फिर से इसमें अनुमति दे दी गई है। इन पांच दवाओं का जो उत्पादन करने और उन्हें बेचने की अनुमति कुछ विशेष शर्तों के आधार पर दी गई है। पहला तो कहा गया है कि यह तीन दवाओं के बारे में सुरक्षा और प्रभावशीलता से संबंधित डेटा का एक वर्ष के भीतर उपलब्ध कराना होगा और शेष दो के अंतर्गत इसमें डोज की मात्रा और सुरक्षा लेबल के साथ ही बेचा जा सकता है। इससे पहले सार्वजनिक हित को ध्यान में रखते हुए 2016 में केंद्र सरकार ने 344 कॉम्बिनेशन पर प्रतिबंध लगा दिए गए हैं। अब आता है फिक्स डोज कॉम्बिनेशन ड्रग के बारे में, जो कि औषधि एवं प्रसाधन सामग्री नियम 1945 के नियम 122 ई के अनुसार ये ऐसे अनुपात होते हैं जिन पर दो या दो से अधिक सक्रिय घटक होते हैं। ये किसी विशेष लक्षण के लिए निदान के लिए उपयोगी होते हैं और ये दो शर्तों को पूरा करते हैं जिनमें नई दवा माना जाता है। यदि ये पहले से स्वीकृत दो या दो से अधिक दवाओं और उनके अलग अलग प्रभावों के लिए निश्चित अनुपात में मिलाकर कोई एफडीसी दवा बनाई जाती है और ये पहले से स्वीकृत किसी एफडीसी प्रभावों के बदलाव के लिए इसके सक्रिय घटकों के अनुपात में परिवर्तन किया जाता है। एफडीसी के उपयोग के तार्किक कारणों को देखा जाए तो इसमें प्रभावशीलता में वृद्धि होती है, लागत प्रभावशीलता होती है, अधिक खुराक लेने की कम समस्या होती है, बेहतर अनुपालन होता है, रोगी की सुविधा में सुधार होता है। इसके संदर्भ में जानते हैं कि इसमें बीमारी के अंतर्गत कौन कौन सी बीमारी शामिल है। पहली तो एंटी माइक्रोबियल, विटामिन और खनिज लवण आदि से संबंधित इसमें घटक आते हैं और यह 2015 में आवश्यक दशा इसका निदान जो है खांसी, सर्दी और बुखार के संदर्भ में होता है, जैसे एंटी माइक्रोबियल, विटामिन और खनिज लवण में। केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन जो है जिसका कार्य मुख्यालय दिल नई दिल्ली में है, दिल्ली में है और यह ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट 1940 के तहत केंद्र सरकार को सौंपे गए कार्यों के निर्वहन के लिए केंद्रीय औषधि प्राधिकरण है और यह स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है और इसकी अध्यक्षता drug controller and general of India के द्वारा की जाती है। इस एफडीसी से जुड़ी चिंताओं मुद्दे में देखा जाए तो एक ही खुराक लेने में परिवर्तनशीलता का अभाव होना, अस्वीकृत और प्रतिबंधित एफडीसी होना, एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस का बढ़ता खतरा, पारदर्शिता में कमी और आवहनीयता संबंधी चिंताएं, नैतिक चिंता और रोगियों के सीमित विकल्प का होना आता है। आगे की राय में देखा जाए तो इसमें पहला आता है कठोर विनियामकी प्रणाली का होती है। साक्ष्य आधारित प्राधिकरण होता है, प्रमाणित उपचारात्मक लाभ आते हैं, निगरानी प्रणाली, निर्यात नियंत्रण के लिए कठोर नियम होते हैं, पारदर्शिता और आर्थिक वहनीयता को बढ़ावा देता है और सार्वजनिक जागरूकता इसके अंतर्गत होती है। अब आता है संक्षिप्त सुर्खियों के बारे में। पहली आती है square kilometre array observatory project, जो कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इस प्रोजेक्ट को 1250 करोड़ रुपए व्यय की मंजूरी दी है। यह प्रोजेक्ट रेडियो एस्ट्रोनॉमी को समर्पित एक अंतर सरकारी संगठन है जिसका मुख्यालय यूनाइटेड किंगडम में है। इसके तहत एक ग्लोबल ऑब्जर्वेटरी और दो टेलीस्कोप भी स्थापित किए जा रहे हैं जो कि तीन जगहों पर स्थित होते हैं। दो जो होंगे वह दक्षिण अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया रेडियो ट्रांसमिशन निषिद्ध स्थानों पर स्थापित किए जाएंगे और वे दोनों एक बड़ी इकाई के रूप में कार्य करेंगे और इन्हें 2029 तक चालू होने की उम्मीद है। अब आता है कि इसके जो उद्देश्य है, ब्रह्मांड की उत्पत्ति का पता लगाना और गुरुत्वाकर्षण तरंगों का पता लगाना होता है, इसके अंतर्गत आएगा। अब आता है कि भारत द्वारा उठाए गए इसके अंतर्गत क्या कदम है। पहला तो डीमेरिट वस्तुओं पर सिंटैक्स होगा, क्या उन वस्तुओं पर सेवाओं या लगाया जाता है जिन्हें सामाजिक रूप से हानिकारक माना जाता है। तंबाकू, जुआ, शराब, सिगरेट आदि ऐसे उत्पाद उनके उदाहरण हैं जिन पर सिंटैक्स लगाया जाता है। अब आता है ओसिरिस एपेक्स के बारे में। नासा का ओसिरिस एपेक्स जो है या रिक्स है, जो अंतरिक्ष यान अब ओसिरिस एपेक्स नाम से एक नए मिशन का पर जाएगा। ओसिरिक्स आर ई एक्स से आस है origin spectrum interpretation resource identification and security regolith explorer से है, जो कि हाल ही में ओरिसिस ओसिरिस रेक्स यान क्षुद्र ग्रह बेन्नू को सैंपल लेकर पृथ्वी पर लौटा हुआ था। ओरिसिस एक्सपेक्स एपोस्पेस नामक क्षुद्र ग्रह का अध्ययन करेगा और यह तब जब यह पृथ्वी के सबसे करीब बीस हजार मील से गुजरेगा, इसके अंतर्गत में आता है। इसके अंतरिक्ष एजेंसी नासा का एक मिशन होता है। पेरेग्रीन मिशन फर्स्ट, जो कि पेरेग्रीन लूनर लैंडर के संदर्भ में, इसमें नासा ने चंद्रमा की स्टिकनेस की खाड़ी का अन्वेषण करने के लिए पेरेग्रीन लूनर लैंडर का लॉन्च किया है। यह मिशन नासा के कॉमर्शियल लूनर पेलोड सर्विस पहल का एक हिस्सा है। इस पहल के तहत चंद्रमा पर पेलोड ले जाने के लिए वाणिज्यिक संस्थाओं के साथ साझेदारी की जाती है। इस मिशन के मुख्य लक्ष्य में चंद्रमा के बाह्यमंडल का विश्लेषण करना, चंद्रमा की सतह पर मौजूद रेगोलिथ के तापीय गुणों और हाइड्रोजन सामग्री का आकलन करना और चुंबकीय क्षेत्र का अध्ययन करना होता है। अब आता है smart lander for investigating moon के बारे में। जापानी अंतरिक्ष यान यान एस एल I am चंद्रमा की सतह पर सफलतापूर्वक इसने लैंडिंग की है। इससे जापान चंद्रमा की सतह पर अपने अंतरिक्ष यान की सॉफ्ट लैंडिंग कराने का विश्व का पांचवा देश बन गया है। इसके पहले संयुक्त राज्य अमेरिका, पूर्व सोवियत संघ, चीन और भारत के द्वारा यह लैंडिंग कराई गई थी। इस मिशन का जो उद्देश्य है वह हल्की अन्वेषण प्रणालियों का उपयोग करके चंद्रमा और ग्रहों के अध्ययन और ग्रहों के अध्ययन में तेजी लाना है। अब आता है जी सैट ट्वेंटी, जिसे भारत की ओर से एन एस आई एल के ने दो हज़ार में संचार उपग्रह जी सैट ट्वेंटी को लॉन्च करने के लिए स्पेस एक्स के फॉल्कन नाइन और रॉकेट का उपयोग किया। ऐसा पहली बार हुआ है जब neuro new space India limited अपने किसी संचार उपग्रह को लॉन्च करने के लिए रॉकेट की मदद लेगी। अब आता है जी सैट ट्वेंटी के बारे में, जो कि जी सैट एन टू के नाम से जाना जाता है और यह एक हाई थ्रूपुट का बैंड संचार उपग्रह है और यह एन एस I L के पूर्ण स्वामित्व में है, जिसका संचालन एवं वित्त पोषण एन एस I L के द्वारा ही किया जाता है। एन एस I L को सौंपे गए कार्यों के संदर्भ में आता है कि यह पृथ्वी के अवलोकन और संचार संबंधी उपयोगों के सैटेलाइट का स्वामित्व रखना है, सैटेलाइट के प्रक्षेपण सेवाएं प्रदान करना, भारतीय उद्योग द्वारा सैटेलाइट निर्माण को बढ़ावा देना और भारतीय उद्योगों को प्रौद्योगिकी का हस्तांतरण करना होता है। न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के बारे में कि यह इसरो की वाणिज्यिक शाखा है, जिसे मार्च 2019 में भारत सरकार के पूर्ण स्वामित्व वाली एक कंपनी के रूप में स्थापित किया गया। यह अंतरिक्ष विभाग के अधीन केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र का एक उद्यम है, जिसे वर्तमान में एन एस I L के अंतरिक्ष कक्षा में ग्यारह उपग्रह संचरों के स्वामित्व संचालन करता है। FEAST finite element analysis of structure के बारे में, यह जो है इसे विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र ने फीस्ट नाम का एक फाइनाइट एलिमेंट एनालिसिस सॉफ्टवेयर विकसित किया। यह जो सॉफ्टवेयर है यह कंप्यूटराइज्ड का तरीका है जो कि यह पूर्वानुमान लगाता है कि कोई उत्पाद वास्तविक दुनिया के बलों के संपर्क में आने से कैसे प्रतिक्रिया करता है। इसका उपयोग रॉकेट, विमान, उपग्रह, भवन जैसी अलग अलग प्रकार की संरचनाओं का फाइनाइट एलिमेंट एनालिसिस करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट आता है किलोनोवा विस्फोट के बारे में, जो कि एक मॉडल से शोधकर्ताओं के द्वारा एक मॉडल तैयार करके एक तरीका विकसित किया है जिसमें विद्युत चुम्बकीय विकिरणों का एक चमकीला विस्फोट होगा। जब परिघटना घटित होती तब दो न्यूट्रॉन तारे या एक न्यूट्रॉन तारा एक तारकीय द्रव्यमान वाला ब्लैक होल टकराकर एक दूसरे से विलीन हो जाएंगे। अब आता है नेक्स्ट कमीलियन ट्रोजन के बारे में। यह जो ट्रोजन है इसे साइबर सुरक्षा में शोधकर्ताओं ने कमीलियन ट्रोजन नामक एक मेलवेयर के बारे में चेतावनी दी है। यह कमीलियन ट्रोजन अपनी तरह पहचान छुपाने के लिए वैध एंड्रॉयड ऐप्स से जुड़ जाता है और यह ऐप्स के बैकग्राउंड में कोड संचालित करता है। यह फ़ोन का पिन चुराने के लिए फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक जैसी बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण विधियों के अच्छा करने हेतु एंड्रॉयड डिवाइस की एक्सेसिबिलिटी सर्विस का उपयोग करता है, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है डायरेक्ट टू सेल के बारे में। स्पेस एक्स ने डायरेक्ट टू सेल क्षमता से लैस स्टारलिंक उपग्रहों का पहला सेट लॉन्च किया है। यह स्पेस एक्स की अमेरिकी कंपनी है। डायरेक्ट टू सेल उपग्रहों की एक advance E node B model स्थापित किया गया है और यह अंतरिक्ष में स्थित सेल फोन टावर की तरह काम करता है। इस मॉडेम का सहायता में स्टारलिंक पृथ्वी पर कहीं भी स्मार्टफोन पर सीधे सैटेलाइट ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी प्रदान करने में सक्षम होता है।
अब आता है संशोधित फार्मा विनिर्माण नियम के बारे में कि स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने सर्वशोधित फार्मा विनिमय नियम अधिसूचित किया है। यह निम्नलिखित उद्देश्यों को संशोधित नियमों को अधिसूचित करता है, जिसमें फार्मास्यूटिकल उत्पादों के उत्कृष्ट विनिर्माण पद्धतियों को अपनाना, फार्मास्यूटिकल के उत्पादन में जुड़े परिसर, संयंत्र, उपकरणों, गुणवत्ता मानकों का पालन करना होता है। यह 1945 में के अनुसूची एम के तहत अधिसूचित होता है, जो कि औषधि नियम 2023 कहा जाता है। अब आता है नेक्स्ट स्वदेशी रूप से विकसित हेपेटाइटिस ए वैक्सीन हेविश्योर के बारे में। यह जो वैक्सीन है इसे पहला स्वदेशी विकसित हेपेटाइटिस ए वैक्सीन इसे लॉन्च किया गया है। इस हेविश्योर को इंडियन इम्यूनोलॉजिकल लिमिटेड ने विकसित किया है, जो कि इंडियन इम्यूनोलॉजिकल लिमिटेड राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी होती है। इसमें दो खुराक वाली वैक्सीन है, जिसमें पहली खुराक 12 महीने के अधिक आयु के बच्चों को दी जाती है, जबकि दूसरी खुराक पहली खुराक के कम से कम छः महीने बाद दी जाती है। हेपेटाइटिस एक बीमारी होती है जो कि लीवर में सूजन का कारण होता है और यह बीमारी अलग अलग प्रकार के संक्रामक वायरस और गैर संक्रामक अभिकारकों के कारण होती है। नेक्स्ट आता है इसके अंतर्गत कि हेपेटाइटिस जो होता है वह पांच तरीके से होता है। पहला हेपेटाइटिस ए जो कि दूषित भोजन या पानी के सेवन करने से फैलता है। जो दूसरा बी आता है जो कि संक्रमित व्यक्ति के तरल स्रावण से इसका फैलता है और प्रसव के दौरान माता के बच्चे से फैलता है। हेपेटाइटिस सी जो कि एक ही नीडल या सिरिंजों का उपयोग करने से ये संक्रमित करता है। हेपेटाइटिस डी जो होता है इसका संक्रमण केवल उन व्यक्तियों में होता है जो पहले हेपेटाइटिस बी से संक्रमित होता है। और हेपेटाइटिस ई जो आता है वह फीकल ओरल रूट के जरिए संक्रमण मुख्यतः दूषित जल के संपर्क में आने से होता है। अब आता है आयुर्वेदिक प्रशिक्षकों के लिए स्मार्ट 2.0 लॉन्च किया गया। आयुष मंत्रालय के अंतर्गत दो प्रमुख संस्थानों जिसमें भारतीय चिकित्सा पद्धति के लिए राष्ट्रीय आयोग और केंद्रीय आयुर्वेदिक विज्ञान अनुसंधान परिषद ने स्मार्ट 2.0 लॉन्च किया है। स्मार्ट 2.0 scope for mainstreaming Ayurveda research in teaching professional programme के लिए होता है के अंतर्गत इसका उद्देश्य आयुर्वेद की प्राथमिकता वाले क्षेत्रों में बेहतर नैदानिक अध्ययन को बढ़ावा देना है और वे अध्ययन कार्यक्रम देश भर के आयुर्वेदिक शैक्षणिक संस्थानों, अस्पतालों के साथ सहयोग से संचालित किए जाते हैं। अब आता है डब्ल्यू एच ओ के इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन ऑफ डिसीजेज 11 के बारे में कि डब्ल्यू एच ओ ने इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन ऑफ डिजीज 11 में अब मॉड्यूल 2 को शामिल किया है। यह मॉड्यूल 2 आई सी डी 11 के पारंपरिक चिकित्सा पद्धति वाले चैप्टर में शामिल किया गया और मॉड्यूल 2 में आयुर्वेदिक, सिद्ध, यूनानी चिकित्सा पद्धतियों से संबंधित डेटा और शब्दावलियों को सूचीबद्ध किया गया। इसके अंतर्गत 500 से भी अधिक कोड शामिल होते हैं और इससे संक्रामक बीमारियों जैसे मलेरिया के साथ साथ जीवन शैली से संबंधित बीमारियां जैसे अनिद्रा भी शामिल होती हैं। अब आता है इसके अंतर्गत नेक्स्ट कि तंबाकू सेवन के प्रचलन पर डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट के बारे में कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने दो सौ हज़ार से 2030 के दौरान तंबाकू के सेवन के रुझान के लिए वैश्विक रिपोर्ट जारी की है। चीन के बाद भारत दुनिया का दूसरा बड़ा तंबाकू उत्पादक भी है और दुनिया में एक दशमलव पच्चीस मिलियन वयस्क तंबाकू का सेवन करते हैं। भारत में लगभग दो सौ सड़सठ मिलियन किशोर या वयस्क पंद्रह वर्ष या उससे अधिक आयु के तंबाकू का सेवन करते हैं और भारत में मुख्य तंबाकू उत्पादक राज्य में गुजरात, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, तेलंगाना और बिहार का स्थान आता है। तंबाकू जो होता है वह एक सूखा, सहिष्णु, कठोर परिस्थितियों को सहने में सक्षम और कम अवधि को तैयार होने वाली फसल होती है और इसकी खेती उस मृदा में की जाती है जहां अन्य फसलों की खेती करना लाभदायक नहीं होता है। ने तंबाकू के सेवन के लिए वैश्विक पहले कुछ स्टार्ट की हैं, जिसमें डब्ल्यू एच ओ के फ्रेमवर्क में ऑन टोबैको कंट्रोल 2003 को अपनाया गया और इस कन्वेंशन की 2004 में अभी पुष्टि हुई थी। डब्ल्यू एच ओ ने एम पावर के उपाय की प्रस्तुत किए हैं, जिसमें पहला आता है एम मतलब मॉनिटर, कि तंबाकू के उपयोग और रोकथाम निगरानी नीतियों के लिए निगरानी करना, पी प्रोजेक्ट जो कि लोगों के तंबाकू और धूम्रपान से बचाना, ऑफर जो कि तंबाकू की लत छोड़ने में मदद करना, वार्न जो कि तंबाकू से जुड़े स्वास्थ्य खतरों के बारे में चेतावनी जारी करना, इनहैंस जो कि तंबाकू उत्पादों के विज्ञापन, प्रचार, स्पॉन्सरशिप पर प्रतिबंध लागू करना, रर्ज जो कि तंबाकू उत्पादों पर टैक्स को बढ़ावा देना होता है। अब आता है डिजीज एक्स के बारे में। विश्व आर्थिक मंच ने नोबल डिजीज एक्स का सत्र आयोजित किया है। डिजीज एक्स जो है एक सैद्धांतिक शब्दावली है, इसमें एक्स से आशय अप्रत्याशित होता है। डब्ल्यू एच ओ ने किसी अज्ञात रोगजनक के बारे में बताने के लिए 2018 में डिजीज एक्स का कॉन्सेप्ट प्रस्तुत किया था, जो कि अंतर्राष्ट्रीय महामारी के रूप धारण करती है। अब आता है बायो इमेजिंग बैंक के बारे में कि मुंबई के टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल ने कैंसर के लिए बायो इमेजिंग की स्थापना की है। यह प्रारंभिक चरण में कैंसर का पता लगाने के लिए कैंसर विशिष्ट अनुकूलित एल्गोरिथम तैयार कर रहा है और इस एल्गोरिथम को डीप लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से तैयार किया जाएगा। कुष्ठ रोग के लिए नई उपचार विधि, जो कि स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने कुष्ठ रोग के लिए एक नई उपचार विधि की घोषणा की है। कुष्ठ रोग हैंसेन रोग के बारे में यह एक दीर्घकालिक संक्रामक रोग होता है जो कि माइकोबैक्टीरियम लेप्री नामक जीवाणु के कारण होता है। यह रोग मुख्य रूप से त्वचा, परिधीय तंत्रिकाओं, ऊपरी श्वसन पथ और आंखों की म्यूकोसा को प्रभावित करता है और इसके फैलने का जो तरीका होता है वह अनुपचारित रोगी के निकट और लगातार संपर्क में रहने और उस रोगी के नाक एवं मुंह से निकली बूंदों के माध्यम से रोग का संक्रमण होता है और इसका इलाज बहु औषधीय उपचार के इलाज के लिए किया जाता है, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है कि भारत में कुष्ठ रोग की स्थिति के संदर्भ में कि भारत ने 2005 में कुष्ठ रोग को लोक स्वास्थ्य समस्या के रूप में समाप्त करने का लक्ष्य हासिल किया है और भारत द्वारा इस रोग के उन्मूलन की जो घोषणा है वह डब्ल्यू एच ओ के मानदंडों के अनुसार होती है, जिसे राष्ट्रीय स्तर पर दस हजार जनसंख्या पर एक मामले शामिल होते हैं। नेक्स्ट आता है बबल बेबी सिंड्रोम के बारे में कि हाल ही में वेबल बेबी सिंड्रोम से पीड़ित दो माह की एक बच्चे की स्वेच्छा से दान दिए गए बोन मैरो के ट्रांसप्लांट से इलाज किया गया। बोन मैरो ट्रांसप्लांट प्राप्त करने वाली वह अब तक की सबसे कम उम्र की व्यक्ति है और बीबीएस को चिकित्सा की भाषा में सीवियर कंबाइंड इम्यूनो डिफिशियंसी कहा जाता है, जो कि एक दुर्लभ आनुवांशिक बीमारी होती है और यह बीमारी प्रतिरक्षा प्रणाली को प्रभावित करती है। यह पीड़ित बच्चे में पूरी तरह से सक्रिय प्रतिरक्षा प्रणाली का अभाव होता है, जो एक बच्चे में गंभीर और जानलेवा संक्रमणों की चपेट में आने का खतरा बना रहता है। एस सी I D बीमारी के साथ पैदा होने वाले शिशुओं में श्वेत रक्त कोशिकाओं की कमी होती है, जो लिम्फोसाइट कोशिकाएं इसके अंतर्गत शामिल होती हैं और इस बीमारी का सबसे आम उपचार स्टेम सेल ट्रांसप्लांट या बोन मैरो ट्रांसप्लांट होता है। अब आता है स्टील स्लैग रोड टेक्नोलॉजी के बारे में। स्टील स्लैग रोड टेक्नोलॉजी यह जे एस डब्ल्यू स्टील ने मुंबई को गोवा से जोड़ने के लिए एन एच सिक्सटी सिक्स के एक किलोमीटर लंबे हिस्से पर four lane steel slag road का निर्माण किया। इससे पहले सीमा सड़क संगठन ने अरुणाचल प्रदेश में स्टील स्लैग रोड का निर्माण किया है। यह प्रोजेक्ट बेल्ट वेस्ट टू वेल्थ और स्वच्छ भारत अभियान पहल के तहत इसे शुरू किया गया है। इस टेक्नोलॉजी के बारे में जानें कि यह स्टील स्लैग स्टील भट्टी से पिघले हुए अशुद्ध फ्लक्स सामग्री से जलने से प्राप्त होती है और यह एक गैर धात्विक कांच जैसा पदार्थ होता है जो अलग अलग मात्रा में calcium, magnesium, manganese, aluminium, silicate और ऑक्साइड इसमें मौजूद होते हैं और इसका उपयोग करने के लिए इसमें अशुद्धियाँ और धात्विक सामग्रियों का अलग किया जाता है, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है इस नेक्स्ट अनिल या एडवांस न्यूक्लियर एनर्जी के बारे में। अनिल जो कि एक अमेरिकी कंपनी है जो नामक ईंधन विकसित किया हुआ है। यह भारत के वैज्ञानिक डॉक्टर अनिल काकोडकर के नाम पर इसका नाम रखा गया है। यह थोरियम का एक निश्चित स्तर पर संवर्धित किए गए यूरेनियम का मिश्रण होता है और इसमें यूरेनियम के एच ए एल ई यू या हाई एक्स से लो एनरिच्ड यूरेनियम स्तर को संवर्धित किया गया। यह पचास से बीस परसेंट तक संवर्धित किए गए यूरेनियम के एच ए एल यू कहते हैं और वर्तमान में इसके अधिकतर न्यूक्लियर रिएक्टर पाँच परसेंट या संवर्धित यूरेनियम ईंधन को कार्य करते हैं। अनिल ईंधन से संभावित लाभ है कि इसका उपयोग भारत के मौजूदा दावित भारी जल रिएक्टर में किया जाता है और इससे परमाणु अपशिष्ट आदि में कमी आती है। यहाँ पर ये टॉपिक फिनिश होता है। नेक्स्ट क्लास में आपके जो टॉपिक बचे रह गए हैं वो कंप्लीट किए जाएंगे, वो हमारा लास्ट पार्ट होगा, मतलब कि इसका आठवां लेक्चर होगा और ये अभी सातवां लेक्चर था। तब तक आप इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो प्राप्त से पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल UPSC PSC with Deeksha को ज्वाइन करें, जहां पर आपको प्रत्येक की पीडीएफ प्राप्त होगी। धन्यवाद।